तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. सबसे पहले गाइस हम लोग अपनी बातों को शुरू करेंगे स्कॉटिश वॉरियर Drew McIntyre से। तो गाइस कमेंट सेक्शन के अंदर आपको क्या करना है, शायद आपको पता होगा, अगर आपको याद होगा कि आज कौन सा दिन है, आज है Drew McIntyre का बर्थडे। तो कमेंट सेक्शन के अंदर आपको Happy Birthday की विशेष लिखनी है मैकेंटायर के लिए। आज मैकेंटायर हो चुके हैं उनचालीस साल के, यानी थर्टी नाइन ईयर्स की इनकी करंट एज हो चुकी है। एंड जरा ऊपर से इनकी अकॉम्प्लिशमेंट्स देख लेते हैं भाई, हम लोग क्या क्या अचीव करा है मैकेंटायर ने डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर, क्या क्या अकॉम्प्लिश करा है, और ना ही सिर्फ डब्ल्यू डब्ल्यू बल्कि बाहर में भी। दो बार डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियन रह चुके हैं, फॉर्मर वर्ल्ड चैंपियन भी रह चुके हैं, एक बार एनएक्सटी चैंपियन भी बन चुके हैं, टीएनए के अंदर भी वर्ल्ड चैंपियन रह चुके हैं, इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर जीत चुके हैं, दो बार W W tag team champion भी बन चुके हैं, फॉर्मर रॉयल रंबल विनर भी रह चुके हैं, एंड एक बार रेसलमेनिया भी मेन इवेंट करा है मैकेंटायर ने। हाँ वो अलग बात है कि रेसलमेनिया मेन इवेंट भाई इन्होंने क्राउड के सामने नहीं करा, बट स्टिल मेन इवेंट तो मेन इवेंट है। एंड यहाँ पे पता नहीं क्यों ये लिखते हैं भाई, मुझे समझ नहीं आता। एक बार मैकेंटायर एल तोरितो से हार भी चुके हैं, तो ये भी एक थोड़ी सी, थोड़ी सी बीच में ना अच्छी सी अचीवमेंट नहीं है, लेकिन है चलो अकॉम्प्लिशमेंट ये भी है। अब ऐसे में उनतालीस साल के हो चुके हैं भाई Drew McIntyre करेंटली, तो Happy Birthday की विशेष मेरी तरफ से। एंड करेंटली इतना अच्छा कर रहे हैं डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर कि पूछो ही मत, बेस्ट दे रहे हैं मैकेंटायर अपना, I don't think इससे बेटर वो कुछ दे सकते हैं। एंड मेरे अकॉर्डिंग इनका सबसे बेस्ट रन है। एंड लेकिन, लेकिन अगर इससे भी बेटर दे सकते हैं तो, तो then भाई समझ ही जाओ कि मैकेंटायर की लिमिट्स कितनी ऊपर तक है। अभी के हिसाब से भाई Drew McIntyre को लेके यही कुछ है अपडेट कि आज है मैकेंटायर का Happy Birthday एंड McIntyre को है मेरी तरफ से बर्थडे विशेष। उनतालीस साल के हो चुके हैं मैकेंटायर। कमेंट सेक्शन आपके लिए भी खुला हुआ है, आप चाहो तो मैकेंटायर के इंस्टा ट्विटर हर जगह पर जाकर स्पैम कर सकते हो, बाकी नहीं तो ये भी कमेंट सेक्शन आपके लिए, यहाँ पे भी आप लोग Happy Birthday की विशेष जरूर से लिखना Drew McIntyre के लिए। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में। एंड ये है भाई करंट टॉप मर्चेंडाइज सेलर्स को लेकर। आप लोग देख सकते हो कि ये मैं रेगुलरली आपको बताते रहता हूँ because इससे आइडिया लगता है भाई कि कौन सा सुपरस्टार अच्छा कर रहा है, एंड ये भी कहीं ना कहीं एक बहुत मेजर फैक्टर है किसी सुपरस्टार को पुश देने में। डब्ल्यू डब्ल्यू देखती है इन चीज़ों को कि किसके मर्चेस ज़्यादा बिक रहे हैं, कौन ज़्यादा प्रॉफिटेबल है, किसको पुश देना चाहिए। देख सकते हो आप लोग भाई अभी ये टी शर्ट वाली कैटेगरी है, top selling T shirts on W W shop June six. तो अभी के हिसाब से जे उसो है नंबर वन पे, इनकी यीट वाली टी शर्ट ना भाई अभी तक टॉप सेलिंग है, black yeet T shirt number one पे जे उसो। भाई मजाक की बात नहीं है भाई, लिस्ट के अंदर आप सिर्फ नेम्स देखना कितने बड़े हैं, एंड इन सबसे ऊपर जे उसो हैं। नंबर टू पे है best in the world CM Punk, 2011 वाली इनकी टी शर्ट नंबर टू पे है करेंटली मर्चेंडाइज सेल्स में टी शर्ट के कैटेगरी में। उसके बाद है नंबर थ्री पे रोमन रेंस। ऑलरेडी देखो भाई Jey Uso CM Punk and Roman Reigns के ऊपर है। रोमन रेंस की फैमिली अबव ऑल वाली टी शर्ट है। उसके बाद अगेन नंबर फोर पे best in the world CM Punk आ जाते हैं, उनके रिटर्न वाली टी शर्ट है। उसके बाद नंबर फिफ्थ पे है जे उसो, एक बार फिर से ये अगेन यीट वाली टी शर्ट है, लेकिन ये इस बार ब्लू टी शर्ट है। तो जे उसो टॉप फाइव में दो बार हैं एंड दो बार cm punk भी हैं, एक बार रोमन रेंस है। उसके बाद नंबर सिक्स पे वापस से cm punk आते हैं इन पंक वी ट्रस्ट वाली टी शर्ट के साथ, ये नंबर सिक्स पे है भाई। उसके बाद नंबर सेवन पे है wiper Randy Orton, strike first इनकी टी शर्ट अच्छी थी वो, आप जाके देख सकते हो डिजाइन। यहाँ पे रैंडी ऑर्टन नंबर सेवन पे है।
नंबर एट पे एन डब्ल्यू ओ है, यानी पूरी फैक्शन की टी शर्ट। नंबर नाइन पे Stone Cold Steve Austin three sixteen, आप जानते हो थ्री सिक्सटीन भाई कितनी पॉपुलर टी शर्ट है एंड ये यहाँ पे नंबर नाइन पे है। एंड नंबर टेन पे है Cody Rhodes current undisputed champion fire logo वाली टी शर्ट के साथ। तो जे उसो किसके किसके ऊपर है भाई? cm Punk के, रोमन रेंस के, एन डब्ल्यू ओ के, रैंडी ऑर्टन के, स्टोन कोल्ड के एंड कोडी रोड्स के। जे उसो इन सबसे ऊपर हैं एंड बहुत टाइम से, ये नहीं कि अचानक से अभी आ गए गलती से आ गए, नहीं नहीं, कोई कोइंसिडेंस नहीं है, बहुत पहले से यहाँ पे जे उसो हैं एंड अभी भी बरकरार है। तो अभी के हिसाब से भाई ये कुछ है जे उसो को लेकर खुशखबरी। एंड डब्ल्यू डब्ल्यू को इनको ऑलरेडी भाई एक MASSIVE विक्ट्री देनी चाहिए। क्या ये MASSIVE विक्ट्री इनको मिलेगी मनी इन the bank में? क्या लगता है आपको? कमेंट करके बताना जरूर से। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि क्लैश एट the castle की betting odds को लेकर। तो भाई ऑड्स अपडेट हुई है थोड़ी थोड़ी एंड मैं आपको ऑड्स बता देता हूँ betting odds. यहाँ पे आप लोग देख सकते हो अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप मैच है, लाइन से आप लोग ऑड्स देख सकते हो। Cody Rhodes versus AJ Styles का मैच है, यहाँ पे कोडी रोड्स फेवरेट है माइनस थ्री थाउजेंड की ऑड्स के साथ, एजे स्टाइल्स हैवी अंडरडॉग है प्लस नाइन हंड्रेड के साथ, यानी कि यहाँ पे ऑड्स और ज़्यादा अपडेट हुई है। एंड जब अपडेट हुई है भाई तो कोडी को और ज़्यादा फेवर कर रही है एंड एजे स्टाइल्स को और ज़्यादा अंडरडॉग बता रही है। वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप मैच है Drew McIntyre versus Damian Priest, probably सबसे ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल मैच एंड यहाँ पे Drew McIntyre फेवरेट हैं माइनस टू ट्वेंटी फाइव के ऑड्स के साथ एंड डायमंड प्रिस्ट यहाँ पे अंडरडॉग हैं प्लस वन सिक्सटी के ऑड्स के साथ, यानी कि betting odds यहाँ पे टाइटल चेंज की तरफ इशारा कर रही हैं। इसके बाद है भाई W W women's championship match, Bayley versus Piper Niven. Bayley यहाँ पे हैवी फेवरेट हैं माइनस थ्री थाउजेंड के ऑड्स के साथ, यानी कि टाइटल यहाँ पे रिटेन करेंगी वो। पाइपर नाइवन को उनके ही क्राउड के सामने हराएंगी जिनके ऑड्स हैं प्लस नाइन हंड्रेड के। उसके बाद W W women's tag team championship match, ये अनाउंस हो सकता है, अब ये कंफर्म नहीं है। Jade Cargill and Bianca Belair versus the Unholy Union and यहाँ पे जेड एंड बियांका टाइटल एक बार फिर से रिटेन करेंगी बताया जा रहा है माइनस टू थाउजेंड के ऑड्स हैं। अभी देखो भाई अनाउंस होता भी है फिर नहीं, ये एक्सपेक्टेड मैच है इसलिए इसके ऐसे ऑड्स हैं। उसके बाद गुंथर वर्सेस ऑर्टन बताया जा रहा है, पता नहीं ये होगा या फिर नहीं, मुझे डाउट ही लग रहा है because clash at the castle काफ़ी करीब आ चुका है। अब यहाँ पे गुंथर फेवरेट बताया जा रहे हैं, अगर ये मैच होगा तो गुंथर जीतेंगे, माइनस वन थाउजेंड के ऑड्स हैं उनके लिए। रैंडी ऑर्टन के लिए प्लस फाइव फिफ्टी कहीं ऑड्स हैं। बाकी अगर हम लोग देख ले भाई Chad Gable versus Sami Zayn के मैच के ऑड्स, जो कि आईसी टाइटल मैच होगा इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए, यहाँ पे सेमी जेन आपको अंडरडॉग देखने को मिलेंगे टू पॉइंट थ्री सेवन के ऑड्स के साथ। Chad Gable यहाँ पे फेवरेट है, यानी कि टाइटल चेंज यहाँ पे भी इंडिकेट कर रही है ऑड्स वन पॉइंट फाइव वन के ऑड्स हैं Chad Gable के लिए। तो ये भी भाई ऑड्स इंडिकेट कर रही है यहाँ पे कि एक टाइटल चेंज हो सकता है, यानी दो मैचेस हैं, एक तो Drew McIntyre वाला वर्ल्ड टाइटल मैच और एक इंटरकॉन्टिनेंटल टाइटल मैच, जो कि भाई चांसेस है जिसमें कि टाइटल आपको चेंज होते हुए हैंड्स देखने को मिल सकती है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में। जरा नजर डालते हैं Drew McIntyre की धमकी के ऊपर। मैकेंटायर ने भाई धमकी दे डाली है CM Punk best in the world को क्या कहा है मैकेंटायर ने? मैकेंटायर वार्न करते हैं cm Punk को कि भाई गलती से भी ना Clash at the Castle में होने वाले मेरे वर्ल्ड टाइटल मैच में इंटरफेयर नहीं कर देना, वरना क्या होगा। कहते हैं I think it would be a mistake for a number of reasons after what happened last time at Clash. I really do not want something like that to happen again to the UK. This is Glasgow, this is Scotland, this is different. I would strongly suggest not getting involved or doing anything to rock the boat during this show, as there's a genuine chance you'll get jumped. I am not even joking, and there's a genuine chance the security guards won't stop them because they're Scottish as well. I'm telling you, there's a good chance you will get jumped and security will help jump you if you get involved in my match. कहते हैं cm Punk के बारे में मैकेंटायर की मेरे हिसाब से भाई जो आखिरी बार क्लास में हुआ था, यानी सोलो सिकोआ ने कॉस्ट करा था मैकेंटायर को टाइटल, तो कहते हैं कि वो चीज़ अगर यूके में दोबारा से होगी तो then भाई फैंस बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये ग्लासगो है, ये स्कॉटलैंड है, अगर यहाँ पे मेरे मैच में इंटरफेयर करेगा cm Punk तो then अच्छे खासे चांसेस हैं कि फैंस तुम्हें जंप करेंगे, यानी कि फैंस पार करेंगे बैरिकेड्स एंड तुम पे अटैक कर देंगे। तो संभल के रहना, प्लस सिक्योरिटी गार्ड्स भी नहीं बचाएंगे तुम्हें because वो भी स्कॉटिश होने वाले हैं। तो I am telling you, I am warning you कि अच्छे खासे चांस है कि तुम फंस जाओगे अगर आओगे मुझे अटैक करने या फिर मेरे मैच में अपनी उंगली डालने, फैंस तुम पे ही अटैक कर देंगे। तो ये धमकी दी है cm Punk को Drew McIntyre ने। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में। तो क्या कुछ महीनों के अंदर हमें हमारे न्यू Brock Lesnar मिलने वाले हैं? क्या Brock Lesnar 2.0 एक नया एरा चालू होने वाला है bron breakker के लिए? अपडेट कुछ ऐसा ही इंडिकेट करती है एंड काफी सारे लोगों का ऐसा ही मानना है इस अपडेट के बाद। कहना है रसल वोट्स का, I am told WWE has considerably altered its creative plans for Bron Breakker. The second generation superstar has impressed many higher ups in his short stint on Raw. A source states uh, Breakker is slated to be a major focus heading into the Netflix era. With his age, speed, look and pedigree, this rare combination of talents is not to be overlooked. तो ऐसा कुछ बताया जा रहा है कि इनको इनके सोर्सेस ने बताया कि bron breakker को लेकर WWE PLANS बदल रही है एंड इनको और ज़्यादा विश्वास दिखाने वाली है आगे आने वाले टाइम में, स्पेशली नेटफ्लिक्स एरा में जाते हुए। तो नेटफ्लिक्स एरा में आपको एक बहुत अलग विशाल रूप देखने को मिल सकता है ब्रेकर का। हालांकि वो अभी से ही आपको स्टार्ट होते हुए दिख जाएगा। कहा जा रहा है कि उनकी उम्र, उनके स्पीड, उनके लुक एंड उनके सब कुछ को देख के भाई लगता है कि वो एक ऐसे टैलेंट है जिनको WWE किसी भी तरीके से ओवरलुक नहीं करने वाली है, फॉर ग्रांटेड नहीं लेने वाली है, हल्के में नहीं लेने वाली है, बल्कि उनको अच्छे से यूज़ करेगी एंड बहुत ज़्यादा खतरनाक बुक करेगी। काफ़ी सारे लोग ये सुनने के बाद कह रहे हैं कि अरे ये तो Brock Lesnar वाली वाइब्स आ रही है कि Brock Lesnar को भी WWE ने एक टाइम पे ऐसा ही मान के रखा था एंड उसी तरीके से उनको बुक करा था एंड उसके बाद लेसनर कहाँ पे है कहाँ नहीं वो आप देख ही सकते हो। तो अभी के हिसाब से भाई bron breakker प्रोबेबली आपको आने वाले टाइम में नेक्स्ट Brock Lesnar बनते हुए देखने को मिल सकते हैं, स्पेशली नेटफ्लिक्स एरा के अंदर, यानी कि अगले साल के स्टार्टिंग से। I hope आपको वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिले तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसी WWE की न्यूज़, रूमर, अपडेट सब कुछ टाइम टू टाइम जानने को मिलते रहे। सबसे पहले फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफी इंटरेस्टिंग वीडियो में।